सो, मेरे हाथ में Mahindra XUV 3XO की की और ये जो वेरिएंट आप देख रहे हो MX3 Pro version वाली वेरिएंट है जो कि MX3 के ऊपर आती है। और प्रो में भाई आपको बहुत सारे features देखने को मिल जाते हैं और गाड़ी में बहुत सारी चीज़ों का इन्हांसमेंट भी कर दिया जाता है। खैर अभी हाल फ़िलहाल में लॉन्च होते ही इस गाड़ी की छः महीने की वेटिंग पीरियड कर दी गई है और बस इस सेगमेंट की सबसे ज़्यादा टॉर्क जनरेट करने वाली गाड़ी XUV 3XO ही होने वाली है। MX3 Pro वाली वर्जन में डीजल में देखने को मिल रही है। वन लीटर का इंजन जो कि लगभग लगभग 115 bhp प्रोड्यूस करती है और 300 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क। मतलब इस गाड़ी का टॉर्क जो है ना इनिशियल इसका डिफाइन कर देता है। मतलब गाड़ी का पंजा अगर आप हल्का सा भी दोगे ना वो भाई भाग जाती है। खैर 7.49 लाख रुपए से स्टार्ट होके 15.49 लाख रुपीस तक जाती है। ये जो आप वेरिएंट देख रहे हो स्पेशली ये eleven lakh forty thousand rupees इसकी गाड़ी की एक्स शोरूम प्राइस है। खैर आज के इस वीडियो में देख लेंगे क्या कुछ features इसको हटकर बनाती है एम एक्स थ्री वाले वेरिएंट से। तो सामने आप देख सकते हो इसकी जो डी आर एल्स है ना वाइट लाइट में आपको देखने को मिल जाती है, प्लस जो प्रोजेक्टर है वो भी वाइट लाइट में दिया जाता है। बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है गाड़ी की जो हेडलाइट यूनिट का है। नीचे आपको कोई फॉग लैम्प्स नहीं देखने को मिलेंगे, थ्री डी एलिमेंट्स वगैरह गाड़ी में यूज़ की जाती है। देखो यार फ्रंट से देखोगे ना तो हैज सच आपको एकदम टॉप मॉडल ही जैसी फील आती है, कुछ कुछ चीज़ों की कमी की जाती है। खैर महिंद्रा का लोगो बहुत अच्छा लगता है गाड़ी में। 201 mm की इस गाड़ी में ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिल जाती है। साइड प्रोफाइल गाड़ी की बहुत ज़्यादा स्टनिंग लुक देखने को मिलता है। प्लस दो दो डिस्क ब्रेक दिए जाते हैं, मतलब बैक और रेयर बताकर बोल रहा हूँ भाई। इस गाड़ी में आपको टर्बो भी देखने को मिलता है जो कि अल्टीमेट रिस्पॉन्स प्रोड्यूस करती है। पर्सनली भाई कटवट अगर मारोगे ना इस गाड़ी में 100 120 में तो कभी पता भी नहीं चलता है। वहीं एमआरएफ के टायर्स दिए जाते हैं 205 बाई पैंसठ सिक्सटीन इंचेस के स्टील व्हील के साथ। फ्रंट डिस्क ब्रेक आपको देखने को मिल जाएगी। व्हील कैप के साथ ऑफर करती है XUV 3XO की जो भाई व्हील है। यहाँ पे और भी हम सबको टर्निंग इंडिकेटर्स ऑटो फोल्डेबल के साथ देखने को मिल जाता है। प्लस ग्लॉसी ब्लैक फिनिशिंग गाड़ी को चार चांद लगा देती है। नीचे साइड बीटिंग भी दी जाती है, मतलब स्क्रैच वगैरह लगने का कोई चांसेस ही नहीं है। बॉडी कलर में डोर हैंडल, ऊपर रूफ रेल्स देखने को मिल जाएगा, सन रूफ यहाँ पे देखने को मिल जाता है, प्लस एंटीना देखने को मिल जाएगा। और अगर मैं बैक से बात करूँ ना तो बैक में भी इस गाड़ी में आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाती है। सेम प्रोफाइल सेक्शन के यहाँ पे टायर्स देखने को मिल जाते हैं। ब्रेकिंग रिस्पॉन्स बहुत ज़्यादा अल्टीमेट, मतलब 120 में भी अगर आप रोकना चाहोगे ना तो बहुत अच्छे से रुक जाती है। ये रही गाड़ी की बैक प्रोफाइल। और मेजर चेंजेस MX3 और MX3 Pro में क्या है ना, तो बैक टेल लैंप्स आपको कनेक्टेड देखने को मिल जाएंगे MX3 Pro वाले वर्जन में। वो MX3 ऑफर नहीं करती है, लेकिन फेक दिखाया जाता है उसमें आपको फेक टेल लैम्प जो कनेक्टेड रहते हैं वो वाले। लेकिन MX3 Pro वाले वेरिएंट में आपको पूरे कनेक्टेड टेल लैम्प्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि अच्छी चीज़ है। रिफ्लेक्टर्स वगैरह दे दिए जाएंगे, बाकी पार्किंग सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं इस गाड़ी में।
महिंद्रा का नया लोगो देखने को मिल जाएगा। बाकी XUV3xo की बैजिंग दी जाती है। वेरिएंट्स वगैरह तो खैर कोई भी गाड़ियों में देखने को नहीं मिलेगा, डिफॉगर्स नहीं दिए जाते, हाई माउंट स्टॉप लैम्प देखने को मिल जाएगी। लगभग लगभग इस गाड़ी में आपको 295 लीटर्स की बूट स्पेस कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। हाँ, हल्की कम है बाकी गाड़ियों से, लेकिन ठीक ठाक आपको देखने को मिल जाती है। सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट सीट्स देखने को मिल जाते हैं। नीचे ही आपको पार्शल ट्रे दिया जाएगा। 42 लीटर्स की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाती है। डीजल टैंक और पेट्रोल दोनों में देखने को मिल जाता है। आइए चलिए अब बात करते हैं गाड़ी के इंटीरियर में क्या कुछ चेंजेस है MX3 Pro वाले वेरिएंट में। तो XUV3xo MX3 Pro वाली इंटीरियर देखो, देखने से पूरी सिमिलर है M3 ही जैसी, MX3 ही जैसी, लेकिन कुछ कुछ चेंजेस कर दी जाती है। थोड़ी थोड़ी टेक्सचर वगैरह के फिनिशिंग दे दी जाती है। सेम आपको पावर विंडोज के कंट्रोल देखने को मिल जाएंगे और को सेट कर सकते हो, लॉक अनलॉक कर सकते हो यहाँ से। बाकी यहाँ पे बीम को आप सेट कर सकते हो, traction on and off, idle start आपके बटन देखने को मिल जाएंगे, एसी के वेंट्स देखने को मिल जाएंगे, ट्वीटर स्पीकर देखने को मिल जाएगा। पर यहाँ पे नॉर्मल प्लास्टिक में डोर हैंडल देखने को मिल जाएगा। की को आपको फिजिकल देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे लाइट्स को कंट्रोल कर सकते हो आप भाई, यहाँ पे वाइपर्स को कंट्रोल कर सकते हो। सामने स्टीयरिंग व्हील आपको राउंड से दिया जाता है, जिसमें steering mounted control piano black finishing element में ही दी जाती है। बाकी क्रूज कंट्रोल दिया जाता है। महिंद्रा का यहाँ पे लोगो देखने को मिल जाएगा। 10 एयरबैग इस गाड़ी में भरे पड़े हैं। 5 स्टार रेटिंग गाड़ी है। एस आर एस एयरबैग्स आपको यहाँ पिलर्स में देखने को मिल जाते हैं, बी पिलर्स में देखने को मिल जाएंगे, सीट्स में देखने को मिल जाएंगे, बाकी बैक में देखने को मिल जाते हैं। गाड़ी ओवरऑल इंटीरियर में बहुत ज्यादा प्रीमियम फील देती है और इतनी ज्यादा वाइड है ना गाड़ी, मजा आ जाता है भाई आपको चलाने में। ये देखो थ्री डबल ओ और थ्री एक्स ओ आई सिमिलर है, सेम गाड़ी है, सेम यूनिट है। यहाँ तक कि आप अगर थ्री डबल ओ को इंटीरियर देखे होगे ना तो सेम देखो यार इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर वही डाल देती है XUV3xo में, क्योंकि ये MX3 Pro वाली वर्जन है। MX5 देखने को मिल जाते हैं, MX7, MX6 वगैरह देखने को मिल जाती है, लग्जरी पैक वगैरह देखने को मिल जाएगा। उसमें सारी इंटीरियर चेंज कर दी जाती है, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर चेंज कर दिया जाएगा, पूरा डिजिटल देखने को मिल जाएगा। बाकी ये कंसोल पैनल वगैरह चेंज कर दिया जाता है। खैर बीच के कंसोल पैनल से अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपको बहुत बड़ा सा इंफोटेनमेंट स्क्रीन देखने को मिल जाता है, जो कि 10 इंची का देखने को मिल जाएगा, जो कि सपोर्ट करेगी एप्पल कारप्ले, एंड्रॉयड ऑटो और महिंद्रा की अनगिनत ऐप्स जो कि इस गाड़ी में सपोर्ट होते हैं। डेडिकेटेड बटन्स दे दिए जाते हैं, आप यहाँ से भी कंट्रोल कर सकते हो, बाकी पावर ऑफ ऑन कर सकते हो यहाँ से। नीचे बात करते हैं दो एसी के वेंट्स, हजार्ड लाइट के ऑप्शन, ये कंसोल पैनल पूरा थ्री डबल ओ में आपको जो देखने को मिलता था ना XUV में, वही देखने को मिलती है। बाकी टेम्परेचर को यहाँ से सेट कर सकते हो और ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल इस गाड़ी में नहीं देखने को मिलता है, आपको मैनुअली ही इसको करना पड़ेगा। बाकी डेडिकेटेड बटन्स, यहाँ पे यूएसबी के पोर्ट, वायरलेस चार्जर देखने को मिल जाता है इस गाड़ी में।
यहाँ पे सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन गियर बॉक्स, बाकी दो बॉटल होल्डर, हैंड ब्रेक का लीवर छोटा सा दिया जाता है, आर्मरेस्ट बहुत अच्छी है यहाँ पे। इन इनफैक्ट इसकी स्टिचिंग और लेदर क्वालिटी बहुत अच्छी है। नीचे यहाँ पे स्पेस दिया जाता है, इसमें मैटी फिनिश दिया जाएगा। बाकी पूरी पियानो ब्लैक फिनिशिंग में आपको कंसोल पैनल देखने को मिल जाती है। बीच का ग्लो बॉक्स में इतने सारे स्पेस देखने को मिल जाएंगे, यहाँ पे भी थोड़ा सा स्पेस दिया जाता है। बाकी पावर विंडोज़ के कंट्रोल, डोर हैंडल्स, यहाँ पे बहुत अच्छा थ्री डी एलिमेंट का टच दिया जाता है भाई मेरे। ऊपर वैनिटी साइड यहाँ कोई मिरर्स नहीं देखने को मिलेगा। माइक का प्लेसमेंट, सन ग्लास होल्डर्स देखने को मिल जाती है, डेडिकेटेड लाइट्स देखने को मिल जाती है। हाइलोजन में यहाँ पे सनरूफ का आपको बटन्स देखने को मिल जाएंगे। I R B M manually आप एडजस्ट कर सकते हो, बट यहाँ पे मिरर दे दी जाती है, वो भी लाइट नहीं, लाइट के साथ नहीं दी जाती है। ग्रैब हैंडल आपको सॉफ्ट टच में दिया जाएगा। खैर चलिए सनरूफ इसका खोलते हैं और आपको दिखाते हैं। थोड़ा सा टच करके रखना पड़ता है, तो देखो भाई ठीक ठाक सनरूफ है, आराम से दो लोग निकल सकते हैं। सीट्स थोड़ी अच्छी कर दी जाती है एम एक्स थ्री प्रो वगैरह में। देखो हेडरेस्ट जो है ना बहुत ज़्यादा आपको कंफर्टेबल देखने को मिल जाती है। यहाँ पे जो सीट्स है फैब्रिक दी जाती है, लेकिन स्टिचिंग क्वालिटी और जो कुशनिंग है वो बहुत अच्छा दिया जाता है। डोर्स में आपको सेफ्टी के पर्पज़ से यहाँ पे आपको रिफ्लेक्टर्स देखने को मिल जाते हैं। आइए अब गाड़ी के इंस्ट्रूमेंट कंसोल की बात करते हैं। तो यहाँ पे आपको RPM meter, speedometer, analogue cluster देखने को मिलता है। बीच में एमआईडी जो कि पूरी XUV3xo की इंफॉर्मेशन को शो कर देती है। ट्रिप वगैरह सारी चीज़ आप यहाँ से एक्सेस कर सकते हो। ये रही एम एक्स थ्री प्रो की बैक पैसेंजर रो, जिसमें बहुत ज़्यादा आपको लेग स्पेस वगैरह देखने को मिल जाती है। यहाँ पे लाइट भी देखने को मिल जाती है। थाई सपोर्ट हल्की कम है, बट लेग स्पेस और एक जो भाई पोस्चर है ना वो बहुत बोल्डली आराम तरीके से बैठा जाता है। फाइव फुट एट इंचेस वाले जो लोग होंगे ना उनके लिए बहुत अच्छी हेडरूम वगैरह तो अच्छी खासी बच जाती है। यहाँ पे सीट सीट बेल्ट एडजस्टेबल देखने को मिल जाएगा। बैक में भी रेयर एसी के वेंट्स देखने को मिल जाएंगे। यहाँ स्पेस मतलब फ़ोन वगैरह रख सकते हो। टाइप सी के यहाँ पे चार्जिंग पॉट देखने को मिल जाती है, बहुत अच्छी चीज़ है। ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट यहाँ पे देखने को मिल जाएगा और ग्रैब हैंडल हुक दे दिया जाएगा गाड़ी में। स्पीकर्स देखने को मिल जाएंगे। पार्शल ट्रे गाड़ी में मिसिंग है क्योंकि एम एक्स थ्री प्रो वाली वेरिएंट में भी आपको पार्शल ट्रे नहीं देखने को मिलती, but sixty forty split seats है, टू एडजस्टेबल हेडरेस्ट है इस गाड़ी में। और हैज सच बैक से कुछ गाड़ी ऐसी ही लगती है और सामने की चीज़ें कुछ आपको ऐसे देखने को मिल जाएगा।